Hello friends, welcome to my channel Shiwani's foods. आज हम बनाने वाले हैं चिकन सीख कबाब। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबाएँ मेरे अगले वीडियो के अपडेट के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। चिकन सीख कबाब बनाने के लिए हमें चाहिए चिकन कीमा। ये मैं ढाई सौ ग्राम ली हूँ और इसे मैंने मिक्सर में पीस लिया था। और मैं एक प्याज डाल रही हूँ इसमें। इसे मैंने देखिए छोटे छोटे टुकड़ों में बारीक काट लिया है। अब मैं डालूँगी दो हरी मिर्च, इसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था। और अब मैं इसे में डाल रही हूँ धनिया पत्ती। ये मैं आधे कप से थोड़ा कम ली हूँ। इसके बाद मैं लूँगी चाट मसाला वन टीस्पून, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है तो इसे ज़रूर डालें। इसके बाद मैं लूँगी हाफ़ टी स्पून चिकन मसाला। चिकन मसाला मैं ज़्यादा नहीं डाल रही। वन थर्ड टी स्पून गरम मसाला, आधी टीस्पून ब्लैक पेपर। नमक अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं या हाफ़ टी स्पून डालें। बटर एक टेबल स्पून मैं ले रही हूँ, ये सबसे इम्पोर्टेंट है तो इसे बिल्कुल ना भूलें बटर डालना। और अभी मैं इसे अच्छे से मिलाऊँगी। मैं इसे अपने हाथों से मिला रही हूँ कि मसाला अच्छे से इसमें मिल जाए। तो देखिए इस तरीके से पहले मैं मिला ले रही हूँ। चिकन को मैं इस तरीके से एक से दो मिनट तक मैं मिलाऊँगी कि मसाला इसमें अंदर से अच्छे से मिल जाए चिकन में, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि चिकन में मसाला अच्छे से मिल नहीं पाता है, तो पहले इस तरीके से अच्छे से मिलाइएगा। तो अब हमारा चिकन का मसाला आपस में मिल चुका है। अब मैं बेसन डालूँगी इसमें। इसे मैंने गैस पे पाँच मिनट के लिए भून लिया था। ये मैं आधा कप ली हूँ। ये चाहे तो आप मसाले के साथ भी डाल सकते हैं, पर मैं इसे बाद में डाली कि मसाला पहले अच्छे से मिल जाए। तो अब थोड़े देर के लिए इसे भी एकदम अच्छे से मिलाएंगे। बेसन हम इसलिए डालते हैं कि जब हम सीख में चिकन को लगाते हैं तो चिकन गिर ना जाए, बेसन से ये बंधा रहेगा, तो इसलिए हम बेसन डालते हैं। इसके बाद हथेली में मैं तेल लगाऊंगी, देखिए इस तरीके से, और थोड़ा सा चिकन हाथ में लूँगी। ये मैं अमरूद जितना ली हूँ। तो अब मैं इसे सीख में लगाऊंगी। देखिए ये मैं लकड़ी वाला स्क्वायर ली हूँ। तो देखिए अब इस तरीके से मैं इसे इसमें बांधूंगी। आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं बांध रही हूँ। इसे हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से बांधिएगा और इसे इस तरीके से फैलाते जाइएगा।
देख रहे हैं कि आप किस तरीके से मैं कर रही हूँ तो ठीक उसी तरीके से आप भी करिएगा। तो हमारा चिकन बन के सीख कबाब का बन के तैयार है। तो इसी तरीके से मैं बाकी भी करूँगी। देख सकते हैं मैं उसी तरीके से मैं ले रही हूँ हाथों में। अगर आपको लगे कि हाथ में चिपचिप हो रहा है तो आप दोबारा भी हाथ में तेल लगा सकते हैं। तो आप इस तरीके से राउंड करके हाथ से उसे फैला भी सकते हैं। ये दो तरीके का है फैलाने का, एक मैं पहले बताई किस तरीके से, ये मैं हाथ में राउंड राउंड करके मैं फैला रही हूँ। इस तरीके से भी आराम से हमारा सीख कबाब बन जाएगा। तो देखिए हमारा सारा सीख कबाब बन के तैयार है। देखिए इसे मैं इस तरीके से राउंड राउंड कर रही हूँ। ऊपर से और नीचे से अच्छे से आप इसे दाब दे कि चिकन टूटे ना। तो हमारा देखिए सीख कबाब अभी बन के तैयार है। अब मैं इसे ग्रिल करूँगी। तो आप चाहे इसे तवा में भी कर सकते हैं, मैं इसे ओवन में कर रही हूँ। मैं ओवन को पहले से ही प्री हीट कर चुकी हूँ टेन मिनट के लिए और टेम्परेचर मैं रखी हूँ वन एट्टी और बीस मिनट के लिए मैं रखूँगी अंदर में। तो इसे आप बड़े सावधानी से अंदर रखें। अगर तावे में आप चाहें तो तावे में भी आप हल्के आंच में उसे सेक सकते हैं, उससे भी आपका सीख कबाब बन जाएगा। उसे भी आप सैलो फ्राई टाइप करके उसे बना सकते हैं, पर मैं ओवन में बता रही हूँ। तो अब मैं इसे ओवन में रख दे रही हूँ। तो इसे मुझे बीस मिनट के लिए रखना है। बीस मिनट हमारा हो चुका है। देखिए हमारा सीख कबाब बन के तैयार है। सीख कबाब आप सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ खा सकते हैं, या आप रोटी या नान या लाछा पराठा के साथ भी इसे आप खा सकते हैं। ये काफ़ी टेस्टी होती है। आप भी अपने घर पे बनाएं और मुझे बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबाएं मेरे अगले वीडियो के अपडेट के लिए। तब तक इंतज़ार करिए अगले वीडियो की।